जय श्री कृष्णा, मैं हूं मनोज मिश्रा। आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन हमारे चैनल पर। सबसे पहले आज मैं आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा। आप हमारे चैनल को देख रहे हैं, इतना सारा प्यार दे रहे हैं, इसके लिए हृदय से आपका धन्यवाद। और मैं इसी प्रकार की साधना और अध्यात्म ज्योतिष के विषय में आपको जानकारी देता रहूँगा आए दिन। आज मैं आपको एक परी साधना के विषय में बताना चाहूँगा। परी साधना शास्त्रों में भी वर्णित है और तंत्र ग्रंथों में विशेष परी का स्थान है। परी अर्थात अप्सरा। परी का अर्थ ही अप्सरा होता है। इस्लाम में इसे परी कहते हैं और सनातन धर्म में इसे अप्सरा कहते हैं। परी का एक अलग लोक होता है। परी मुख्यतः बहुत सुंदर होती हैं और इनकी आयु 16 से 24 वर्ष की अवस्था की होती है। ये तीन गुण वाली होती हैं। जैसे प्रकृति में तीन गुण होता है, रजो, तमो और सतो। उसी प्रकार परी में भी तीन गुण विद्यमान होते हैं, रजो, तमो और शतो। अब आपके ऊपर निर्भर करता है आप कौन सी परी अपने पास बुलाना चाहते हैं। सतो गुण वाली परी बुलाना चाहते हैं या रजोगुण वाली परी बुलाना चाहते हैं या तमोगुण वाली परी बुलाना चाहते हैं। तीनों परी अगर आपको सिद्ध हो जाती हैं, सतो, रजो और तमो में से तीनों का तीनों सब कुछ कार्य करने में सक्षम होती हैं। जो षटकर्म होते हैं, मारण, मोहन, उच्चाटन, वशीकरण, स्तंभन, विद्रेषण, ये षटकर्म ये परियां कर देती हैं। लेकिन इनकी सिद्धि प्राप्त करने के बाद ये काम आपका करेंगी। तो चलिए इनकी सिद्धि कहाँ पर आप करेंगे ये पूरा विधान हम आपको बता देते हैं। आपको परी साधना के लिए सफ़ेद वस्त्र, रुद्राक्ष या हकीक की माला की आवश्यकता पड़ेगी और सफ़ेद आसन। एकांत स्थान पर चले जाएं जहां आपको साधना करते वक्त कोई ना देखे। कोई अगर आपको साधना करने वक्त देख लेता है तो आपका जो साधना है वो खंडित हो जाता है और आपको सिद्धि प्राप्त नहीं होगी। इसलिए एकांत स्थान का चयन करें जहां आपको साधना करते कोई ना देखे। वहां पर जाकर के आप उत्तर या पूर्व दिशा की तरफ आसन बिछा लें और सफ़ेद वस्त्र पहन लें। रुद्राक्ष या हकीक की माला अपने हाथ में ले लें। तत्पश्चात भगवान गणेश का एक माला जप कर लें, ओम गम गणपते नमः। अगर आपके पास धन है तो मीठा सफ़ेद मिठाई वहाँ रख लें भोग के लिए, क्योंकि परी जब आए तो उसे भोग के रूप में सफ़ेद मिठाई दे दें। परी एक छाया के रूप में आपके सामने उपस्थित होगी और आप हाथ जोड़कर उसे प्रार्थना करेंगे कि हे देवी, मैंने आपका साधना अमुक कार्य के लिए किया है, आप मेरा ये कार्य पूर्ण करें तो अति कृपा होगी। तो चलिए अब आप मंत्र सुन लें। ये तो मैंने विधान आपको बता ही दिया कि रुद्राक्ष की माला या हकीक की माला, सफ़ेद वस्त्र, सफ़ेद आसन, दिशा उत्तर या पूर्व रहेगी। दिन कभी भी कोई दिन से साधना शुरू कर सकते हैं। परी की साधना में कोई विशेष दिन की आवश्यकता नहीं होती है। अब आप मंत्र सुन लें, जो मंत्र विशेष कारगर मंत्र है।
ओम ह्रीं ह्रीं अमकस्य परी आगच्छ आगच्छ हुम फट। ओम ह्रीं ह्रीं अमकस्य परी आगच्छ आगच्छ हुम फट। ये परी का सामूहिक मंत्र है। इस मंत्र की जप संख्या एक लाख है। आप एक लाख किसी तरीके से इस मंत्र का पुरुषण कर लें। तदुपरांत परिलोक से कोई भी परी, जो भी परी आपके मंत्रों को सुनेगी, आपके मंत्रों की तरफ उसका आकर्षण होगा, वो खींची चली आएगी आपके पास। इसमें किसी प्रकार का कोई संशय नहीं है। परी को सिद्ध करके आप अपने जीवन को अच्छे तरीके से जी सकते हैं और लाभ प्राप्त कर सकते हैं।